अगर मुझसे कहा जाता है ट्यूटोमेरिज्म इन स्पायरो, तो पहले तो मैं ये बता दूं आपको, बहुत इजी सा दिखने वाला ये स्पायरो कंपाउंड ऐसे नहीं है, ऐसे है। और प्लेन यहां दिक्कत क्या हो रही है कि ये दिक्कत आ जाएगी, अगर यहां डबल बॉन्ड है तो ये इसके साथ तो कर लेगा, इसके साथ तो है ही नहीं अल्फा हाइड्रोजन, तो क्या अब ये कर पाएगा? नहीं। ट्यूटोमेरिज कर पाएगा क्या? नहीं, क्योंकि यहां से कर नहीं रखता, यहां हो नहीं सकता। सोचो, चलो आपने कह दिया कि साहब हम ये वाला हाइड्रोजन ले लेते हैं, एक सेकंड, ये तो जा सकता है, यहां लेते माइनस इधर गया, ये इधर गया, ये माइनस इधर गया, नहीं होगा। यहां और यहां के बीच में होता तो यहां हम सोच सकते थे, ये तो हो ही नहीं सकता। तो क्या ये ट्यूटोमेरिज शो करेगा? नहीं। क्या ये ट्यूटोमेरिज शो करेगा? मेरे हिसाब से अगर आपने ये OH बना भी दिया तो ये एक एंटी एरोमेटिक बनेगा। दो और दो चार, तो ये भी नहीं शो कर पाएगा। कुछ कुछ समझ में आ रहा है मैं क्या कहना चाह रहा हूं? सही है। ये कंपाउंड बड़े प्यार से शो कर जाएगा, या ये कंपाउंड बड़े प्यार से ट्यूटोमेरिज शो कर जाएंगे। इसका क्या होगा? आप बार बार पढ़ चुके हैं, ये OH और इसका क्या होगा? ट्यूटोमर्स, OH, OH, OH। तो इसका क्या ट्यूटोमर्स होगा? आपके दिमाग में यही आ रहा होगा, इसका ट्यूटोमर्स कैसा बनेगा, लेकिन ये एंटी एरोमेटिक है, नहीं शो कर पाएगा। एक कर सकता है ज्यादा ज्यादा, एक तरफ OH आ सकता है, दोनों नहीं आएंगे। ये वाला बेटा एक सेकंड के लिए आपने मान लिया ये वाला यहां तो है ही नहीं, इधर अल्फा हाइड्रोजन है नहीं, यहां माइनस आया, ये यहां आया, समझ रहे हैं आप? ये जैसे ही यहां आया ये यहां जाएगा माइनस, तो ये थोड़ी ना मूव कर जाएगा ऊपर, समझ में आ रहा है? इसलिए ये वाला ट्यूटोमर्स नहीं शो कर पाएगा। वो तब होता है ट्यूटोमर्स जब अल्फा बीटा के बीच में पाई हो और गामा पे अल्फा हो। ये तो देखा जाए तो बीटा हाइड्रोजन, बीटा हाइड्रोजन थोड़ी ना पार्टिसिपेट करता है ट्यूटोमर्स में, गामा करता है या फिर अल्फा करता है। और गामा तब करता है जब अल्फा बीटा के बीच में पाई हो, गामा तो नहीं करता ना, इसलिए ये भी शो नहीं कर पाएगा। अब क्लियर है?